Simba अपने घर से भाग के बहुत ही दूर आ चुका है। यहाँ पर वो रेगिस्तान के बीच में आके सो जाता है। तभी उसे खाने के लिए बहुत सारे गिद्ध आते हैं। तभी वहाँ पे एक सुअर भागता हुआ आता है जो Simba को गिद्धों से बचाता है। उसका नाम पुम्बा होता है और उसके साथ उसका दोस्त भी होता है जिसका नाम टिमोन है। टिमोन सोच रहा होता है कि आखिर ये जानवर है क्या। टिमोन उसके नुकीले दांत देखकर समझ जाता है कि ये शेर है, तो वो भाग के छुप जाता है। पुम्बा कहता है कि क्यों ना भाई इसे हम पाल डालते हैं, क्योंकि ये शेर का बच्चा कल को बड़ा हो जाएगा, तब हमारी टीम सबसे खतरनाक बन जाएगी। टिमोन ये सुन के फटाक से मान जाता है। दोनों जानवर बहुत ही खुश हो जाते हैं। थोड़ी ही देर में Simba उठ जाता है और वो दोनों Simba को बताते हैं कि किस तरह से हमने तुम्हारी जान बचाई, हम दोनों ने मिलकर तुम्हें गिद्धों से बचाया है। लेकिन Simba कहता है कि क्या फ़र्क पड़ता है। ये सुनकर दोनों उससे पूछते हैं कि तुम्हें किस बात का टेंशन है। Simba कहता है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो चुकी है। तब वो कहते हैं कि उसमें क्या बड़ी बात है, गलतियाँ तो सबसे होती रहती हैं, इसलिए टेंशन का पिटारा सर पे लेके नहीं घूमने का, चिल करने का ब्रो, जैसे हम करते हैं। हम दोनों के लायक एकदम झकास है, बोले तो झकास।